तो अभी तक solution एंड Colligative Properties में हमने जो जो पढ़ा वो बेसिकली अलग-अलग प्रकार की Colligative Properties की स्टडी की, है ना। टोटल वैसे तो आप लोगों की लाइफ में चार Colligative Properties हैं। जैसे कि पहली कोलिगेटिव प्रॉपर्टी जो तुम लोगों की लाइफ में है, that is आप लोगों का व्हाट, कौन है बताओ भाई, वो है आप लोगों की आर एल वी पी। दूसरी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी जो हमने पढ़ा है that is elevation in boiling point. तीसरी colligative property was delta T F, यानी कि डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। और चौथी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी जो रिसेंटली हमने फिनिश की that is osmotic pressure pi. ये आप लोगों की चार Colligative Properties हैं। अब ये जो चारों की चारों Colligative Properties हैं, इनकी थियरी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि कैसे होता है, क्यों होता है, फॉर्मूला क्या है, वगैरह वगैरह। But the basic thing is Colligative Properties का मीनिंग ही ऐसे ये होता है कि ऐसी प्रॉपर्टीज़ जिनकी वैल्यू किस बात पे डिपेंड करे कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने हैं सॉल्यूट के, ठीक है। यानी कि अगर आपके पास वो पर्टिकुलर चीज़ प्योर फॉर्म में नहीं है, ठीक है, अगर वो पर्टिकुलर चीज़ आप लोगों के पास प्योर फॉर्म में नहीं है, तो ऐसे केस में अगर उसमें कोई सॉल्यूट मिक्स है तो सॉल्यूट के मिक्स हो जाने की वजह से, ठीक है, सॉल्यूट के मिक्स हो जाने की वजह से तो जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स आएँगे, ठीक है, जो सॉल्यूट के नंबर ऑफ पार्टिकल्स आएँगे, उन सॉल्यूट के नंबर ऑफ पार्टिकल्स अगर कम होंगे तो पर्टिकुलर प्रॉपर्टी भी कम होगी, अगर उसके पार्टिकल्स ज़्यादा होंगे तो प्रॉपर्टी भी ज़्यादा होगी, है ना। तो ऐसी कोई भी प्रॉपर्टी जो number of particles of solute के वजह से वेरी कर जाए, उसको बेसिकली हम लोग Colligative प्रॉपर्टी कहते हैं। अब जैसे जो पानी है, अगर उसको सारा स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर वगैरह दिया जाए तो तुम मुझे एक बात बताओ, क्या कभी ऐसा होगा कि पानी का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस ना हो? हाँ, अनलेस अनटिल आप उसमें कोई इम्प्योरिटी ना मिला रहे हो, बट अगर सब कुछ परफेक्ट कंडीशंस में है तो क्या कभी ऐसा होगा? ऑब्वियसली not, ऐसा कभी नहीं होने वाला है। तो it means that कि वो जो प्रॉपर्टी है पानी की, यानी कि उसका मेल्टिंग पॉइंट, उसका बॉइलिंग पॉइंट, उसकी डेंसिटी वगैरह वगैरह, ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ फिक्स रहेंगी। चाहे आप 10 लीटर पानी को बॉईल करो या चाहे आप 1000 लीटर पानी को बॉईल करो, ये प्रॉपर्टीज़ आप लोगों की हमेशा कैसी रहेंगी? फिक्स।
बट मैं बात जिनकी कर रहे हैं हम आर एल वी पी की, डेल्टा टी बी की, डेल्टा टी एफ की या फिर ऑस्मोटिक प्रेशर की, ये आप लोगों की वो पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज़ हैं, ठीक है, ये आप लोगों की वो पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि वेरी कर जाएंगी अगर आपने number of particles of solute की क्वांटिटी बोलो क्या कर दी, अलग कर दी ना, ये वेरी कर जाती है, ठीक है। तो ऐसे में इन प्रॉपर्टीज़ को क्या कहा जाता है, Colligative Properties. अब जब तुमको मैंने ये प्रॉपर्टीज़ पढ़ाई थी तो पढ़ाते पढ़ाते ही उसी वक्त मैंने तुम लोगों को ये चीज़ मैं बताते हुए चली थी कि फॉर्मूला जो है उस फॉर्मूले में एक वर्ड आता है आई, लेकिन वो आई वर्ड Van't Hoff Factor जिसको हम लोग कहते हैं वो कहाँ से आया, वो कौन है, क्यों लगाया गया, इसके बारे में मैंने तुम्हें कोई जानकारी नहीं दी थी। खैर अब मैं उसकी जानकारियाँ देना शुरू करती हूँ। जैसे कि पहला इतना तो तुम्हें याद होना चाहिए कि जो हमने आर एल वी पी पढ़ा है उस आर एल वी पी के फॉर्मूले में क्या होता है, मोल फ्रैक्शन होता है। तो उसको हम लोग लिखेंगे I times the moles of solute, और डिनोमिनेटर में क्योंकि टोटल मोल्स आएंगे और टोटल में सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट दोनों आएगा तो सॉल्यूट के आगे भी आई लगेगा, ठीक है, और सॉल्वेंट आप लोगों का वैसे का वैसे, मोल्स ऑफ सॉल्वेंट वैसे का वैसे। ये हो गया पहला फॉर्मूला। दूसरा फॉर्मूला आप लोगों के पास क्या है, delta T B equal to K B into molality. तो यहाँ पे आप लोग उसको क्या लिखोगे, I into K B into molality, ठीक है। तीसरा फॉर्मूला क्या है, delta T F, delta T F equals to क्या लिखेंगे, I into K F into molality. और चौथा फॉर्मूला क्या लिखेंगे, पाई इक्वल्स टू what, आप लोगों का I into C into R into T, जहाँ पे यहाँ पे कैपिटल सी का मतलब है मोलैरिटी, है ना। तो ये जो फॉर्मूले में जो ये वर्ड आपको दिख रहा है, इन चारों फॉर्मूले में जो आपको ये वर्ड दिख रहा है आई, बेसिकली ये आई यहाँ पे कहलाता है Van't Hoff Factor. अब हमको समझना है कि आखिर Van't Hoff Factor का मीनिंग क्या होता है, ये Van't Hoff Factor कहाँ से पैदा हुआ वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीज़ें हम लोगों को इसके बारे में जाननी है। तो Van't Hoff Factor को मैं ज़्यादा डेफिनेशन वाइज समझाते हुए ना, एक सादी भाषा में, मैथ्स की भाषा में इसको समझाने की कोशिश करती हूँ। देखते हैं कहाँ तक हमारी गाड़ी पहुँचती है। खैर, जैसे कि तुमको मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स ज़्यादा रहेंगे, जिसको मैं शॉर्ट फॉर्म में एन ओ पी लिख रही हूँ, किसके नंबर ऑफ पार्टिकल, सॉल्यूट के, तो Colligative प्रॉपर्टी भी ज़्यादा रहेगी, ठीक है, क्योंकि वो Colligative प्रॉपर्टी है आखिर, वो तो डिपेंड ही इस बात पे कर रही है कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने हैं, है ना, तो वो उस पर डिपेंड करेगी। खैर, तो अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स ज़्यादा है तो Colligative प्रॉपर्टी ज़्यादा है, ये हम जानते हैं, मतलब ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा Colligative प्रॉपर्टी के, यानी कि सीपी के। अगर आप नंबर ऑफ पार्टिकल्स को वेरी करोगे, कम करोगे, ज़्यादा करोगे, तो कम या ज़्यादा करने से क्या हो जाएगा, उसकी Colligative प्रॉपर्टी बोलो क्या हो जाएगी, वेरी कर जाएगी। खैर ये तो हम लोग जानते हैं।
अब हम लोगों को जो टॉपिक पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, एबनॉर्मल Colligative प्रॉपर्टी। ठीक है, हम लोगों को ये टॉपिक पढ़ना है। क्या टॉपिक है हम लोगों का, एबनॉर्मल Colligative प्रॉपर्टी, और इसे आप ऐसा भी कह सकते हो एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास। खैर ये बात तो हमको समझ में आ गई कि एबनॉर्मल वर्ड मैंने यहाँ क्यों लगाया है, क्यों लगाया है, जरा डिटेल में बातचीत करते हैं। तो इसीलिए लगाया है क्योंकि नॉर्मली अगर कोई सॉल्यूट नहीं होता तो इतनी वैल्यू आनी चाहिए थी, है ना। या फिर मान लेते हैं अगर मैंने पाँच ग्राम सॉल्यूट डाला है और मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ पूरा फॉर्मूला वॉर्मूला लगा लुगू कर कि आंसर आना चाहिए दो सौ डिग्री, मान के चलो, और आ गया बताओ कितना आ गया आप लोगों का, बताओ कितना, तीन सौ, या फिर मान लेते हैं आ गया कितना, डेढ़ सौ। यानी कि जितना तुम एक्सपेक्ट कर रहे हो तुम्हारी एक्सपेक्टेशन से या तो वैल्यू ज़्यादा आई है, ठीक है, या तो वैल्यू तुम्हारी एक्सपेक्टेशन से क्या आई है, कम आई है, तो उस पर्टिकुलर चीज़ को हम लोग कहते हैं एबनॉर्मल Colligative प्रॉपर्टी। कि जो आना चाहिए, जो हम उम्मीद कर रहे थे कि बाय कैलकुलेशंस, है ना, हमने कुछ फॉर्मूलेज यूज़ किए, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इतनी वैल्यू आनी चाहिए, अगर रियलिटी में वैल्यू तुम्हारी एक्सपेक्टेड वैल्यू से ज़्यादा आए तो भी उसको एबनॉर्मल कहेंगे, कम आए तो भी उसको एबनॉर्मल कहेंगे। यानी कि अगर तुम एक्सपेक्ट कर रहे थे रियलिटी में किसी एक Colligative प्रॉपर्टी की वैल्यू आनी चाहिए एक्स, कौन सी Colligative प्रॉपर्टी है उस बारे में मत जाओ, कोई भी आप ले सकते हो क्योंकि, बट रियलिटी में अगर आप लोगों का एक्सपेक्टेशन था, आप लोगों की एक्सपेक्टेशन क्या थी कि Colligative प्रॉपर्टी की वैल्यू कितनी आनी चाहिए एक्स, बट तुमने ये देखा कि रियलिटी में दो ऑप्शंस हैं, क्या, या तो रियलिटी में जो Colligative प्रॉपर्टी की वैल्यू आई या तो वो लेस देन एक्स आई या फिर वो कैसी आई आप लोगों का मोर देन एक्स आई, है ना। दो केसेस हो गए, या तो वो लेस देन एक्स आई या तो वो क्या हुई मोर देन एक्स आई। तो ऐसे पर्टिकुलर केस में, ठीक है, ऐसे पर्टिकुलर केस में हम कहते हैं उसको एबनॉर्मल Colligative प्रॉपर्टी। मतलब जितना उम्मीद किया जा रहा है उस उम्मीद से अगर ज़्यादा भी आ रहा है तो भी एबनॉर्मल, उस उम्मीद से अगर कम भी आ रहा है तो भी एबनॉर्मल। खैर ये तो चलो ठीक है, समझ में आ गया कि Colligative प्रॉपर्टी कम हो रही है, ज़्यादा हो रही है, है ना, इसके रीज़न में हम बाद में जाएँगे खैर, बट ये तो समझ में आ गया ना कि Colligative प्रॉपर्टी कम ज़्यादा हो रही है। बट the point is कि यहाँ पर मैडम आपने एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास क्यों लिखा? क्यों Colligative प्रॉपर्टी को आप एबनॉर्मल कह रहे हो? It is अंडरस्टूडेबल, समझ में आता है, but why the molecular mass is said to be abnormal? आप मॉलिक्यूलर मास को क्यों एबनॉर्मल कह रही हैं? सबसे पहली बात, अगर मैंने एबनॉर्मल कहा है मॉलिक्यूलर मास को, तो इसका मतलब ज़रूर कुछ ऐसा ही होगा कि मॉलिक्यूलर मास की वैल्यू भी तुम्हारी एक्सपेक्टेशन से या तो कम आ रही होगी या तो ज़्यादा आ रही होगी। एग्जैक्टली, बट मॉलिक्यूलर मास तो फिक्स रहता है ना। मॉलिक्यूलर मास तो हर दुनिया में हमने अब तक जितनी चीज़ें पढ़ते हैं हम तो हमेशा मॉलिक्यूलर मास को फिक्स लेकर चलते हैं, फिर यहाँ पे कम ज़्यादा ये सब क्या बातचीत चल रही है। खैर, कुछ कुछ कंपाउंड्स या कुछ कुछ मटेरियल आपके पास ऐसे होते हैं जिनकी मॉलिक्यूलर मासेस की वैल्यू फिक्स नहीं होती। जैसे जिनका बेस्ट एग्जाम्पल होता है पॉलीमर्स, है ना। पॉलीमर्स के मॉलिक्यूलर मास की जो वैल्यू होती है वो कभी भी फिक्स नहीं होती। अगर मान लेते हैं मेरे पास एक थर्माकोल है, अगर मैं उसका मॉलिक्यूलर मास निकालती हूँ तो कभी भी मुझको उस थर्माकोल के मॉलिक्यूलर मास की एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिलेगी। मुझे हमेशा उस थर्माकोल के मॉलिक्यूलर मास की एक रेंज में वैल्यू मिलेगी कि दस हज़ार से लेके डेढ़ लाख के बीच में उसका मॉलिक्यूलर मास कुछ भी हो सकता है, डिपेंड कि आपने कौन सा सॉल्वेंट लेकर उसको मेजर किया है। तो ऐसे लोगों की बात की जा रही है, ऐसे लोगों की नहीं C O two, C H four, H C L, N A N O three, K C L, ऐसे नहीं। ये लोगों के भाई मॉलिक्यूलर मास फिक्स्ड होते हैं, ये नहीं बदलते। बट कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके मॉलिक्यूलर मास वेरी कर जाते हैं, हम उनकी बात कर रहे हैं। या तो वो कम होंगे या तो वो ज़्यादा होंगे, उनकी एक्सपेक्टेशन से रियलिटी अलग आएगी, इसीलिए मॉलिक्यूलर मास को भी क्या कहा जाता है, एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास, है ना। हमने सारी Colligative Properties पढ़ी हैं। हाँ, आप एक एक करके पूरी Colligative Properties के जो नोट्स हैं आप रिवाइज करिए, ठीक है। जब आप रिवीजन करेंगे तो आपको ये देखने को मिलेगा कि जब हमने रिसेंटली, रिसेंटली ऑस्मोटिक प्रेशर वाली Colligative प्रॉपर्टी पढ़ी, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल थी मोलैरिटी के। ये एग्री करते हो? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल थी मोलैरिटी के। मोलैरिटी को अगर मैं और सिंप्लीफाइड तरीके से लिखूं तो मोलैरिटी को मैं क्या लिख सकती हूँ? Moles of solute divided by volume of solution. Exactly, okay. अगर मैं मोल्स को और सिंप्लीफाइड वर्जन में लिखूं तो मैं मोल्स को और सिंप्लीफाइड वर्जन में क्या लिख सकती हूँ? मास किसका? सॉल्यूट का, अपॉन में बताओ क्या? मोलर मास किसका? सॉल्यूट का, और मल्टीप्लाई बाय what? Volume किसका? Solution का। यानी कि यहाँ से मुझे साफ-साफ देखने को मिल रहा है कि ऑस्मोटिक प्रेशर मोलर मास, वो भी किसका मोलर मास? आप लोगों के सॉल्यूट के मोलर मास से बोलो कैसा है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल है।
ठीक है, कैसे प्रोपोर्शनल है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर मैं सिमिलरली तुमसे बहस करूँ किस टॉपिक के बारे में, डेल्टा टीबी के बारे में, या फिर अगर मैं बात करूँ डेल्टा टीएफ के बारे में, तो वो लोग भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं मोलैलिटी के। और अगर हम मोलैलिटी को भी सिंप्लीफाई करें ना, moles divide by mass of solvent, फिर मोल्स को मास बाय मोलर मास, तो यहाँ से भी हमको यही बात पता चलेगी कि डेल्टा टीबी या डेल्टा टीएफ भी मोलर मास के क्या होते हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। यानी कि किसी भी डिस्कशन से ये साफ साफ पता चलता है कि कोई भी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किस चीज के, नंबर ऑफ पार्टिकल्स के, बट इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, सॉल्यूट के मॉलिक्यूलर मास से। तो अगर तुम ऐसे में नॉन, अ, नंबर ऑफ पार्टिकल्स को लेट से अगर चेंज कर रहे हो तो डेफिनेटली कोलिगेटिव प्रॉपर्टी की जो वैल्यू है, है ना, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी की वैल्यू चेंज होगी। और अगर कोलिगेटिव प्रॉपर्टी चेंज हो रही है तो मोलर मास भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। ठीक है, मोलर मास भी क्या हो जाएगा आप लोगों का, चेंज हो जाएगा। क्या ये कहानी यहाँ तक डन है? अच्छा, तो इसका मतलब अगर एक्सपेक्टेशन से, ठीक है, आपको रियलिटी में कुछ ज़्यादा मिले या कम मिले, हर चीज़ को क्या कहा जाएगा, एबनॉर्मल कहा जाएगा। हर चीज़ को क्या कहा जाएगा, एबनॉर्मल। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं क्राइटेरिया रख दूं कि तुम्हारे एग्जैक्टली दस नंबर आने चाहिए और मान लेते तुम्हारे आ गए बीस नंबर, वैसे तो किसी पेरेंट्स को इस बात से दुख नहीं होगा कि बच्चे के ज़्यादा नंबर आए, बट स्टिल अगर किसी पर्टिकुलर एग्जाम में क्राइटेरिया लगाया गया कि आपको एग्जैक्ट टेन स्कोर करना है, एग्जैक्ट टेन, और तुमने स्कोर कर लिया है मान लेते ट्वेंटी, तो वो जो ट्वेंटी मार्क्स तुम्हारे आए ना, that is abnormal. उसको बेसिकली हम लोग क्या कहेंगे कि वो चीज़ क्या है, एबनॉर्मल है। मैं कहूँगी कितना एबनॉर्मल है, लेट्स से मैंने कहा कितना एबनॉर्मल है, तुम कहोगे टू टाइम्स एबनॉर्मल है। तुमने टू टाइम्स क्यों कहा? क्योंकि मैडम एक्सपेक्ट हम दस कर रहे थे, मिला ट्वेंटी, तो दोनों का रेशियो कितना हुआ, टू टाइम्स। अगर मान लीजिए तुम्हारे फोर्टी मार्क्स आए होते तब क्या कहते, तब मैडम हम ये कहते कि टू टाइम्स, सॉरी आप लोगों के फोर टाइम्स, है ना। यानी कि आपको जो भी एबनॉर्मल वैल्यू मिलती है वो एबनॉर्मल वैल्यू चाहे ज़्यादा मिले या चाहे वो एबनॉर्मल वैल्यू आपको कम मिले, वो एबनॉर्मल वैल्यू आपकी कितनी ज़्यादा है, कितने टाइम्स ज़्यादा है या कितने टाइम्स कम है किससे, नॉर्मल से, that ratio, that times is basically known as Van't Hoff factor. यानी कि Van't Hoff factor is simply a ratio, ठीक है। ये जो वेंट हॉफ फैक्टर नामक वर्ड है, वी ओ एच, जिसका सिंबल होता है आई, ये आप लोगों का एक क्या है, सिंपली एक रेशो है, ठीक है। सिंपली क्या है, एक रेशो है। किस चीज का रेशो है ये? सिंपली, सिंपली रेशो है किस चीज का, कि भैया कितना मिला, ठीक है, कितना मिला, ठीक है, रियलिटी में कितना मिला, ठीक है, कितना मिला वर्सेस कितना लिया था, इस चीज का ये सिंपली क्या है, रेशो है। यानी कि मैं ये कह सकती हूँ ये रेशो है रियलिटी वर्सेस एक्सपेक्टेशन का। ये रियलिटी वर्सेस एक्सपेक्टेशन का एक रेशो है। रियलिटी को ही हम लोग केमिस्ट्री की भाषा में क्या कहते हैं, एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी। जैसे अगर मैं तुमसे कहूँगी ना कि अभी मैंने एक्सपेरिमेंट किया और वाया एक्सपेरिमेंट मुझे ये ये वैल्यू इतनी इतनी मिली, तो अब एक्सपेरिमेंट तो गलत नहीं हो सकता, या एक्सपेरिमेंट तो झूठ नहीं बोलेगा, बराबर, एक्सपेरिमेंट तो गलत नहीं होगा, एक्सपेरिमेंट से जो आंसर निकला है वो तो करेक्ट होगा। तो रियलिटी मतलब एक्सपेरिमेंटल वैल्यू को कहा जाता है, और जो आपकी एक्सपेक्टेशन होती है, आपकी एक्सपेक्टेशन को क्या कहा जाता है, थियोरेटिकल वैल्यू। तो if somebody would ask you कि what do you mean by the Van't Hoff factor, then simply says that person, उस इंसान को सिंपली कहो कि भाई ये एक रेशो है, किस चीज का रेशो है, रियलिटी वर्सेस एक्सपेक्टेशन का। खत्म। रियलिटी में Colligative प्रॉपर्टी इतनी आई, हम एक्सपेक्ट इतना कर रहे थे। या फिर ऐसा भी बोल सकते हो ये कि एक सिंपली रेशो है, किस चीज का रेशो है, ये एक रेशो है, एक्सपेरिमेंटली Colligative प्रॉपर्टी की वैल्यू इतनी आ रही है, अपॉन में थियोरेटिकली Colligative प्रॉपर्टी की वैल्यू इतनी आनी चाहिए थी। या फिर ये सिंपली एक रेशो है, किस चीज का रेशो है, कितना मिला वर्सेस कितना लिया था। ठीक है, जैसे अगर मैं कहूंगी तुम्हें वैल्यू लानी चाहिए थी हंड्रेड और तुम लेकर आ गए पचास, तो अगर मैं तुमसे कहूं तुम कितने टाइम्स कम आए हो, जो कि आना चाहिए था हंड्रेड, आया है पचास, यानी कि कम आया है, तो कम को भी एबनॉर्मल में गिना जाएगा। पचास जो तुम्हें मिला है ना, ये मत सोचना कि कम वाले को एबनॉर्मल नहीं कहेंगे। अगर तुम्हें कम भी मिला है तो भी एबनॉर्मल है, तुम्हें ज़्यादा मिला है तो भी वो एबनॉर्मल है, राइट। कितना कम मिला है, कितना ज़्यादा मिला है, ये जो बात करते ना अपन, मुझे वन बाई टू कम मिला, मुझे थ्री बाई फोर टाइम्स ज़्यादा मिला, मुझे वन बाई थर्ड लेस मिला, तो that is basically a Van't Hoff factor. तो Van't Hoff factor कोई बला का नाम नहीं है, it is simply a mathematical ratio, खत्म बात। ठीक है, तो तुम अलग-अलग किताबों में देखोगे तो अलग-अलग किताबों में तुम्हें आई का देखो विभिन्न विभिन्न फॉर्मूले लिखे हुए मिलते हैं। जैसे कई बुक्स वाले ये लिख देते हैं डेल्टा टी एफ, बोलो क्या, ऑब्जर्व्ड। ऑब्जर्व्ड का मतलब वही होता है एक्सपेरिमेंटल, ऑब्जर्व्ड, जो तुम्हें लिखना है लिख लो, है ना। ऑब्जर्व्ड या फिर एक्सपेरिमेंटल एक ही चिड़िया का नाम है, बराबर। अच्छा, अपॉन में आप क्या लिखते हैं वो लोग बुक वाले, वो ये लिख देते हैं delta T F what theoretical. ठीक है, थियोरेटिकल मतलब कितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, ठीक है, हमारी एक्सपेक्टेशन क्या थी। या फिर बुक्स में आपको ये भी देखने को मिलेगा डेल्टा टी एफ की जगह कल वहां पे डेल्टा टी बी भी हो सकता है।
है ना। अच्छा, तुम्हें हो सकता है डेल्टा टीबी की जगह वहाँ पे कल को तुम्हें ये भी लिखा हुआ मिल सकता है, क्या, पाई ऑब्जर्व्ड और अपॉन में क्या लिखा हुआ मिल सकता है, पाई थियोरेटिकल, ये भी लिखा हुआ मिल सकता है। पाई की जगह तुम्हें ये भी देखने को मिल सकता है R L V P observed, ठीक है, अपॉन में बताओ क्या आर एल वी पी कौन सी वाली, थियोरेटिकल वाली, ये भी देखने को मिल सकता है। तो क्यों ना लिखा हुआ मिले ऐसा, क्योंकि मैंने तो अभी अभी आपको बताया कि कोई भी Colligative प्रॉपर्टी हो हमारे पास, क्योंकि चार ही Colligative प्रॉपर्टीज है, तो किसी भी Colligative प्रॉपर्टी का ऑब्जर्व्ड यानी कि एक्सपेरिमेंटल न्यूमरेटर में रख दो, उसी सेम Colligative प्रॉपर्टी का थियोरेटिकल डिनोमिनेटर में रख दो, that particular ratio is known as आप लोगों का Vant Hoff Factor. तो अगर मुझे वन लाइन में किसी को Vant Hoff Factor समझाना हो तो मैं कैसे समझाऊँगी कि it is a ratio of colligative property observed divided by the colligative property theoretical. Theoretical का मतलब होता है कि आपको कोई फॉर्मूला दे दिया गया, उस फॉर्मूले में आपने वैल्यू डाली, आफ्टर पुटिंग वैल्यूज आपको आंसर मिल गया, that is theoretical. और ऑब्जर्व्ड या फिर एक्सपेरिमेंटल का मतलब क्या होता है, आपने एक्चुअली में कोई एक्सपेरिमेंट किया और उस एक्सपेरिमेंट के वाया आपने क्या निकाली, वैल्यूज निकाली, ठीक है, बराबर, ये आई का मतलब है। अब लेकिन एक चीज ध्यान देना, मैंने अभी अभी तुम लोगों को ऊपर बताया था कि Colligative प्रॉपर्टीज का मोलर मास के साथ कैसा रिलेशनशिप चलता है, बताओ जरा, कैसा 36 का आंकड़ा चलता है, इनवर्स का। यानी कि अगर आई के टर्म्स में मैं मोलर मास को लिखना चाहूँ, आई के टर्म्स में अगर मैं मोलर मास को लिखना चाहूँ, तो जहाँ Colligative प्रॉपर्टी का ऑब्जर्व्ड न्यूमरेटर में आ रहा है, जब हम इसी फॉर्मूले को मोलर मास के टर्म्स में लिखना चाहेंगे तो मोलर मास के लिए जो थियोरेटिकल है वो ऊपर आ जाना है और जो आप लोगों का मोलर मास वाला ऑब्जर्व्ड क्वांटिटी है वो कहाँ आ जानी है, नीचे। क्यों नीचे आ जाएगी, क्यों? क्योंकि वो एक दूसरे के क्या होते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं, ठीक है, वो एक दूसरे के क्या होते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं। तो बस इतना सा थोड़ा कंफ्यूजन होता है इन दो चीज़ों में, क्वाइट कंफ्यूजन होता है फॉर्मूला नंबर वन में, फॉर्मूला नंबर टू में, कि थियोरेटिकल किसके लिए ऊपर था, ऑब्जर्व्ड किसके लिए नीचे था, है ना, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन आपको हो-, होगा। तो एक को याद रखो कि कॉल-, मैं तो हमेशा Colligative प्रॉपर्टीज को याद रखती हूँ कि ऑब्जर्व्ड Colligative प्रॉपर्टीज ऊपर होती हैं, ठीक है, ऑब्जर्व्ड Colligative प्रॉपर्टीज ऊपर होती हैं, तो ऑटोमेटिकली मोलर मास के बारे में इतना तो ध्यान रखना ही पड़ेगा कि मोलर मास क्या हो जाता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है। खैर, एक और चीज के टर्म्स में भी बातचीत की जा सकती है, क्या है वो बातचीत, हम सभी लोग जानते हैं, आपने मोल कंसेप्ट पढ़ा है, इंपेरिकल फॉर्मूला, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, ये निकालना आता है, आज रिवाइज भी कर लेना।
मोलर मास जो होता है वो टू इंटू वेपर डेंसिटी होता है, ठीक है। वो क्या होता है, two times the vapour density होता है। अब कई बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जिनको वेपर डेंसिटी का मतलब ही नहीं पता। खैर अभी फ़िलहाल वो वक्त नहीं है कि हम वेपर डेंसिटी का डिस्कशन करें, but two times of vapour density होता है। यानी कि अगर मैं कहूँगी कि मॉलिक्यूलर मास का वेपर डेंसिटी का क्या रिलेशनशिप है, आप कहोगे डायरेक्ट है मैडम, मोलर मास भी न्यूमरेटर में है, वेपर डेंसिटी भी न्यूमरेटर में। तो ऐसे केस में अब अगर मैं तुम्हें Vant Hoff Factor को आई के रिस्पेक्ट में कहने को कहूँ तो आई के रिस्पेक्ट में वेपर डेंसिटी भी कहाँ आएगी, न्यूमरेटर में ही आ जाएगी, क्योंकि डायरेक्टली है ना, जहाँ मोलर मास वही वेपर डेंसिटी। तो क्योंकि न्यूमरेटर में थियोरेटिकल मोलर मास है तो वेपर डेंसिटी भी थियोरेटिकल वाली ही न्यूमरेटर में होगी। क्योंकि डिनोमिनेटर में ऑब्जर्व्ड मोलिक्यूलर मास है तो यहाँ पे वेपर डेंसिटी भी ऑब्जर्व्ड वाली ही होगी। तो इस तरीके से आप आई को तीन लोगों के रिस्पेक्ट में आंसर कर सकते हो। पहला Colligative Properties के रिस्पेक्ट में। अब देखो Colligative Properties क्योंकि चार होती हैं, चारों के रिस्पेक्ट में कर सकते हो। फिर एक मॉलिक्यूलर मास के केस में और दूसरा किसके केस में, वेपर डेंसिटी के केस में। So there are total three ways by which you can express the ratio of Van't Hoff factor, right. ये वो रेशियो है। अच्छा कर लेंगे। अच्छा लेकिन ये तो मैडम आई तब निकलेगा ना जब आपको ऑब्जर्व और एक्सपेरिमेंटल ये दोनों मॉलिक्यूलर मास पता हो, जब आपको ऑब्जर्व और एक्सपेरिमेंटल दोनों Colligative प्रॉपर्टी पता हो या दोनों की वेपर डेंसिटी पता हो, ये तो तभी निकलेगा। बट अगर मान के चलते हैं दोनों में से एक अगर आपको नहीं पता है, कोई भी दोनों में से एक आपको नहीं पता है, फिर इसका मतलब क्या आई हम निकाल ही नहीं पाएँगे? तो नहीं, आई को निकालने का एक तीसरा, चौथा, पांचवा तरीका भी है। Let us discuss that, ठीक है, उसमें थोड़ा सा हम आते हैं। देखो होता क्या है, सबसे पहली बात कि हमें अपने दिमाग से एक क्वेश्चन करना चाहिए कि आखिर Colligative Properties के आंसर में वेरिएशन आ क्यों रहा है, मतलब क्यों हमको एबनॉर्मल Colligative प्रॉपर्टी, क्यों हमको एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास, ये सारी चीजें पढ़ने की नीड पड़ रही है। What is the reason behind this, क्यों पढ़ रहे हो यार ये सब, नीड क्या है ये सब पढ़ने की? हाँ अच्छा खासा तो लाइफ चल रही थी। तो देखो हुआ कुछ ऐसा कि हम क्या करते हैं, मान के चलते हैं मेरे पास ये एक पर्टिकुलर पार्टिकल है, ये मेरे पास क्या है, पार्टिकल। कितना पार्टिकल है बोलो, एक पार्टिकल। ये मेरे पास एक पार्टिकल है। मैंने सोचा कि हाँ ये एक पार्टिकल है, ऐसे मान लेते हैं मेरे पास एक और पार्टिकल है, ऐसे मान लेते हैं मेरे पास और भी पार्टिकल है, मान लेते हैं टोटल हमारे पास चार पार्टिकल है।
इन चार पार्टिकल्स को मैंने अज्यूम किया, मैंने सोचा कि मेरे पास चार पार्टिकल्स हैं और चार पार्टिकल्स को मैंने कंसीडर करके मैंने फॉर्मूले के वाया Colligative प्रॉपर्टी कैलकुलेट कर दी, ठीक है, बाय यूजिंग फॉर्मूला। क्या किया हमने, बाय यूजिंग फॉर्मूला हमने क्या कर लिया, सीपी की वैल्यू कैलकुलेट की, by using formula calculated CP, calculate CP, मैंने कैलकुलेट कर लिया सीपी को, ठीक है। अच्छा, वेरी गुड। अब जब मैं दुकान में गई, जैसे मान लेते हैं सौ रुपये है, मुझे ऐसा लग रहा है कि जो सामान मैं खरीदने जा रही हूँ वो सामान सौ रुपये का है, ऐसा मुझे लगा। मैं जब दुकान पहुँची तो देखो दो तीन केसेस हो सकते हैं। हो सकता है कि जब हम दुकान पहुँचे तो सही में वो पर्टिकुलर आइटम सौ रुपये का हो, वेरी गुड, है ना। हो सकता है सौ रुपये से कम का हो, अच्छा है, बच जाएँगे पैसे। हो सकता है सौ रुपये से ज़्यादा का हो, तीन केसेस हो सकते हैं। सिमिलरली हमको ऐसा लगा कि हमारे पास चार पार्टिकल्स हैं, हमें ऐसा लगा कि मेरे पास चार पार्टिकल्स हैं। अच्छा, काय के पार्टिकल्स हैं? NaCl के। चलो एग्जाम्पल के तौर पे NaCl को भी उठा लेते हैं। मुझे ऐसा लगा कि मेरे पास NaCl के चार पार्टिकल्स हैं। मैंने इन NaCl के चार पार्टिकल्स को सॉल्वेंट में डाला और मस्त जाके Colligative प्रॉपर्टीज को कैलकुलेट कर डाला फॉर्मूले से। तो मैं ये देखती हूँ कि जब मैं फॉर्मूले से Colligative प्रॉपर्टी की वैल्यू मैंने निकाली और मान के चलते हैं वो वैल्यू निकल कर आई मेरी x, और मान के चलते हैं जब मैंने इसी सेम चार पार्टिकल्स की वैल्यू को निकाला बाय एक्सपेरिमेंट, Colligative प्रॉपर्टी की वैल्यू मैंने कैसे निकाली, प्रॉपर एक्सपेरिमेंट करके निकाली। तो मैं ये देखती हूँ कि आंसर आ रहा है एट एक्स, मतलब आना चाहिए था एक्स और आ रहा है eight x, three x, four x, मतलब तुम मान के लो, चलो फोर एक्स ले लो, फाइव एक्स ले लो या कोई भी ले लो, ठीक है, मोर देन एक्स लिख लेते हैं, नहीं तो कई लोगों को डाउट हो जाएगा एट एक्स ही क्यों, ये मोर देन एक्स आ रहा है। तो किसी का भी दिमाग नहीं ठनकेगा, अरे यार चार पार्टिकल्स के लिए तो एक्स आना चाहिए, ये मोर देन एक्स काहे आ रहा है, है ना, ये मोर देन एक्स काहे आ रहा है बताओ। तो यहीं से जन्म हुआ किसका, आप लोगों की एबनॉर्मल Colligative प्रॉपर्टी या एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास का। हमने लोगों को, यानी कि दुनिया में लोगों को क्या बताया कि देखो तुम ऐसा एक्सपेक्ट कर रहे थे कि तुम्हारे पास एक NaCl है, बट जब हम लोगों ने रियलिटी में देखा तो वो एक NaCl एक पार्टिकल नहीं था, वो NaCl टूट गया और टूट कर उसने क्या बना लिया, ये बना लिया ये। यानी कि तुमको ऐसा लग रहा है कि वो एक पार्टिकल है, बट रियलिटी में वहाँ कितने पार्टिकल्स हैं, दो। तुम्हें ऐसा लग रहा है कि वहाँ चार पार्टिकल्स हैं, बट रियलिटी में कितने पार्टिकल्स हैं वहाँ, आठ। और हम तो जानते ही हैं कि अगर पार्टिकल्स की क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी अगर होती है तो Colligative प्रॉपर्टी बढ़ जाती है।
है ना, तो इसीलिए कोलिगेटिव प्रॉपर्टी चेंज हो गई। So whenever you think, अभी तक हम क्या सोचते आ रहे थे कि हमारे पास जो पर्टिकुलर सॉल्यूट है, जैसे कि ग्लूकोज, यूरिया टाइप के लोग, ये कभी भी टूटते नहीं हैं। तो हाँ भाई, ये लोग नहीं टूटते, बट कई सॉल्यूट ऐसे भी होते हैं जो डिसोशिएट हो जाते हैं सॉल्वेंट में जाने के बाद, और अगर डिसोशिएट हो गए तो क्वांटिटी नंबर ऑफ पार्टिकल्स की क्या हो गई, ज़्यादा हो गई, और अगर क्वांटिटी नंबर ऑफ पार्टिकल्स की ज़्यादा हो गई तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज की वैल्यू भी बढ़ गई, बराबर। तो यानी कि एबनॉर्मल Colligative Properties हमें क्यों मिल रही हैं, क्योंकि जो हम सॉल्यूट ले रहे हैं, ठीक है, जो हम सॉल्यूट ले रहे हैं वो सॉल्यूट आप लोगों का कैसा है, वो पर्टिकुलर सॉल्यूट आप लोगों का सॉल्वेंट में जाने के बाद या तो वो कुछ नहीं करता, ठीक है, अगर आप उस सॉल्यूट को किसमें ऐड अप कर दो, आप उसको सॉल्वेंट में ऐड अप कर दो, तो सॉल्यूट सॉल्वेंट में जाने के बाद या तो कुछ नहीं करता, ये एक केस हो सकता है, कुछ नहीं मतलब ना तो वो जाकर टूट रहा है ना तो वो जुड़ रहा है। जुड़ने वाला भी मैं एक एग्जांपल बताती हूँ, ना तो वो डिसोशिएट हो रहा है फर्दर, जैसे NaCl कैसा हो गया, टूट गया, एक NaCl टूट के दो पार्टिकल बना लिया, तो ना तो ये डिसोशिएट हो रहा है और ना ही ये एसोसिएट हो रहा है, ऐसे भी सॉल्यूट हो सकते हैं। तो अगर ऐसे सॉल्यूट हुए तो अगर मैं अज्यूम कर रही हूँ कि मेरे पास सौ पार्टिकल्स हैं तो सौ ही रहेंगे ना, क्योंकि ना तो वो टूट रहे हैं, अगर नहीं टूटेंगे तो ज़्यादा नहीं बनेंगे, और ना अगर नहीं चिपकेंगे तो कम भी नहीं होंगे, तो जैसे हैं उतने के उतने ही रहेंगे। तो ऐसे सॉल्यूट जो ना कि डिसोशिएट होते हैं ना एसोसिएट होते हैं, उनके लिए हम लोगों को कभी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उनमें उनकी Colligative Properties में कोई चेंजेस नहीं आते। नो चेंजेस इन सीपी, ना उनके सीपी में कोई चेंजेस आते हैं, ना उनके मॉलिक्यूलर मास में कोई चेंजेस आते हैं। और ऐसे लोगों के लिए आई बराबर कितना लिया जाता है, वन लिया जाता है। बट एक केस ऐसा भी तो हो सकता है कि आपने जो पार्टिकल लिया वो पर्टिकुलर पार्टिकल क्या हो गया बताओ, वो पर्टिकुलर पार्टिकल डिसोशिएट हो गया। जैसे मैंने NaCl लिया, NaCl dissociate होके Na plus और Cl negative बना लिया। मैंने HNO3 लिया, वो डिसोशिएट होके H positive NO3 negative बना लिया। यानी कि मेरे पास एक ऐसा सॉल्यूट है जो क्या करता है, डिसोशिएशन करता है। जो क्या करता है, डिसोशिएशन करता है। डिसोशिएशन मतलब फर्दर ब्रेकडाउन हो जाता है। हमने आयोनिक इक्विलिब्रियम पढ़ी है, आपको बहुत अच्छे से पता है कि किस तरीके से चीज़ों को ब्रेक करते हैं। अगर मान लेते हैं कोई चीज़ ब्रेक हो गई, तो अगर इमेजिन करो तुम्हारे पास एक कांच का ग्लास है, जब तक वो कांच का ग्लास ग्लास है उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक ग्लास।
तुमने उसको फेंक दिया तो उसके टुकड़े टुकड़े हो गए, फिर कांच के सोचो कितने सारे पार्टिकल्स बन जाएँगे उसके अंदर से, राइट। तो जब भी कोई भी चीज डिसोशिएट होती है तो डिसोशिएट होने से उसके नंबर ऑफ पार्टिकल्स की क्वांटिटी बोलो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स की क्वांटिटी बढ़ गई तो तुम और मैं जानते हैं कि Colligative properties number of particles पे डायरेक्टली डिपेंड करती है, तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज भी बोलो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और हम ये भी जानते हैं कि कोलिगेटिव प्रॉपर्टी का मोलिकुलर मास के साथ कैसा रिलेशनशिप है, इनवर्स का, तो मॉलिक्यूलर मास ऐसे लोगों का क्या हो जाएगा, घट जाएगा। मॉलिक्यूलर मास के अलावा वेपर डेंसिटी भी ऐसे लोगों की क्या हो जाएगी, घट जाएगी। और क्योंकि नंबर ऑफ पार्टिकल्स बढ़ गए, कोलिगेटिव प्रॉपर्टी बढ़ गई, तो ऐसे केस में आई की वैल्यू कैसी आएगी, ग्रेटर देन वन आएगी। तो देखो अभी तक हमने क्या बात की, दो केसेस हो सकते हैं, या तो पार्टिकल टूटेंगे या जुड़ेंगे या तो कुछ भी नहीं करेंगे। तो अगर कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो ऐसे केस में आई की वैल्यू क्या होती है, वन। और ना तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टी में कोई चेंजेस आते हैं और ना ही आप लोगों के वेपर डेंसिटी वगैरह वगैरह में कोई चेंजेस आते हैं, कुछ नहीं। और एक तीसरा केस हो सकता है कि पार्टिकल टूटने के बजाय जुड़ गया। अब कई लोगों को शौक लग रहा होगा क्या पार्टिकल्स जुड़ते भी हैं? डेफिनेटली पार्टिकल्स जुड़ भी सकते हैं। जैसे मान के चलिए आप लोगों के पास दो बॉल्स हैं, आपने उन दोनों बॉल्स को फेविकॉल से जोड़ दिया, खत्म, बन गई एक कंप्लीट बॉल, है ना, मतलब एक नया टॉय बन गया। तो ऐसे में you can join या फिर सॉल्यूट कैन ज्वाइन देमसेल्फ। हो सकता है कि आप लोगों के पास चार पार्टिकल्स हो और सारे पार्टिकल्स अब दो दो के पेयर में खड़े होना शुरू हो गए, तो आपको ऐसा लग रहा है ये चार है, बट अब सबकी अगर दो दो की जोड़ियाँ बन गई तो बोलो पार्टिकल्स कितने हो जाएँगे, पार्टिकल्स कितने हो जाएँगे, पार्टिकल्स हो जाएँगे सिर्फ दो, क्योंकि वो दो लोग क्लब होके एक सिंगल यूनिट में कन्वर्ट हो गए, है ना। तो जब आप लोगों का एसोसिएशन होता है तो एसोसिएशन वाले केस में एक बहुत ही बड़ा घाटा रहता है। वो घाटा ये होता है कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स की क्वांटिटी कम हो जाती है, बराबर, नंबर ऑफ पार्टिकल्स की क्वांटिटी कम हो जाती है, क्योंकि दो पार्टिकल्स मिलके एक बना लेते हैं या तीन पार्टिकल्स मिलकर एक बन जाते हैं, तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स की क्वांटिटी ओवरऑल घट जाती है। इसकी वजह से कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज भी घट जाती है। अगर कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज घटेंगी लेकिन मोलिकुलर मास क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, और वेपर डेंसिटी भी बोलो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। और आई की वैल्यू कैसी आती है ऐसे लोगों के केस में, लेस देन वन आती है।
ठीक है, तो तीन केसेस हो सकते हैं, या तो आई की वैल्यू वन आएगी, या तो वन से बड़ी आएगी, या तो वन से छोटी आएगी। आई की वैल्यू वन तब आती है जब ना तो सॉल्यूट टूट रहा है ना तो जुड़ रहा है, है ना। अगर टूट रहा है तो ग्रेटर देन वन, अगर जुड़ रहा है तो लेस देन वन। ठीक है, अच्छा अब एसोसिएशन का मैं एक एग्जांपल देती हूँ, बहुत ही फेमस एग्जांपल है एसोसिएशन का, इसीलिए ये वाला दे रही हूँ मैं तुम लोगों को। देखो बहुत ही प्यारा एग्जाम्पल है। क्या एग्जाम्पल है एसोसिएशन का, जरा बात करते हैं। तो तुम सभी लोग एसिटिक एसिड को जानते हो। एसिटिक एसिड मतलब C H three C O O H. अगर हम इसको पानी में डालेंगे तो ये टूट जाएगा, यानी कि C H three C O O negative और एच पॉजिटिव, बराबर है ना, टूट गया, डिसोशिएट हो गया। ठीक है, इसको कहेंगे डिसोशिएट होना। बट अगर इसी C H three C O O H को मैंने पानी में ना डालते हुए मैंने बेंजीन में अगर डाला होता, बेंजीन को अगर मैंने एज अ सॉल्वेंट यहाँ पे यूज किया होता, तो ये बेंजीन में जाने के बाद नहीं टूटता, बल्कि बेंजीन में जाने के बाद ये जो आपके C H three C O O H है ना, ऐसे दो C H three C O O H आपस में कंबाइन हो जाते, आपस में एक दूसरे से जुड़ जाते। मैं दिखाती हूँ कैसे जुड़ते हैं ये लोग एक दूसरे से, है ना, हाइड्रोजन बॉन्डिंग के वाया ये लोग एक दूसरे से बोलो क्या हो जाते, जुड़ जाते। मतलब दो अलग-अलग आपको एसिटिक एसिड के पार्टिकल्स नहीं मिलते, आपको ये जो पूरी की पूरी एंटायर, ये पूरी की पूरी एक यूनिट मिलती। मतलब दो लोग कंबाइंड हो गए और बन गई एक यूनिट, दो लोग कंबाइंड हो गए और बन गई एक यूनिट। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पास एसिटिक एसिड के सौ पार्टिकल्स हैं बेंजीन में, तो रियलिटी में सौ नहीं है, रियलिटी में क्या है, पचास है, है ना, क्योंकि दो दो की जोड़ी बन गई। और इसी पर्टिकुलर प्रोसेस को कहा जाता है एसोसिएशन, और एसोसिएशन में भी इसको स्पेशली कहा जाता है डाइमराइजेशन। डाइमराइजेशन मतलब दो लोगों का जुड़ना। हो सकता है ट्राइमराइजेशन भी हो, हो सकता है टेट्रामेराइजेशन भी हो, और हो सकता है पॉलीमराइजेशन भी हो, जो कि पॉलीमर्स में होता है। चीजें यूनिट आपस में क्या हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं, राइट। तो ऐसे में अगर कभी एसोसिएशन हो रहा है तो ये सब होगा, और कभी अगर डिसोसिएशन हो रहा है तो ये सब होगा। खैर, लेकिन मैडम अभी भी हमको नहीं पता कि हम आई कैसे कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहली चीज, आपको अल्फा के बारे में जानकारी होनी चाहिए। क्या सभी को अल्फा पता है? बिल्कुल पता है। अल्फा का मतलब होता है डीओडी, हमें पढ़ा है ना डीओडी, केमिकल में भी पढ़ा है, आयोनिक इक्विलिब्रियम में भी पढ़ा है, हर जगह पढ़ा है अल्फा। खैर, अभी फिलहाल मैं एक केस तुमको बताती हूँ, मैं तुम लोगों को एक केस डिस्कस करना चाहती हूँ। कौन सा वाला केस? डिसोसिएशन का केस। ठीक है, डिसोसिएशन का एक केस तुम्हारे साथ डिस्कस करते हैं। चलो मान के चलिए कि आप लोगों के पास कोई एक पर्टिकुलर केमिकल है, ठीक है, जैसे मान के चलो आपके पास है ए ठीक है, ये ए कन्वर्ट हुआ प्रोडक्ट में, ठीक है, ये ए किसमें कन्वर्ट हुआ, प्रोडक्ट में। लेकिन जब ये ए आपके प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा था तब पहले ए के मान लो एक पार्टिकल थे, और जब वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा था तब उसके मान लेते हैं एन पार्टिकल्स हो गए। एन वहाँ पे वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, डिपेंड मुझे नहीं पता कितना होगा, बट इनमें से कुछ भी हो सकता है। मैं ये डिसोसिएशन का केस बता रही हूँ। डिसोसिएशन का, ठीक है, बराबर डिसोसिएशन का क्या है बताओ, बताओ डिसोसिएशन का क्या, डिसोसिएशन में क्योंकि पार्टिकल्स की संख्या क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, है ना, पार्टिकल्स की संख्या बढ़ जाती है, इसीलिए एन टाइम्स ऑफ ए लिखा। जब हम लोग टी इक्वल टू जीरो पे थे, ये सारा काम केमिकल इक्विलिब्रियम में और आयोनिक इक्विलिब्रियम में किया हुआ है हमारा। जब हम टी इक्वल टू जीरो पे थे, मतलब रिएक्शन आप लोगों की जस्ट शुरू ही हुई होगी, तो उस समय अगर मैं तुमसे ये पूछूँ कैपिटल ए के, कैपिटल ए के कितने मोल्स हैं तुम्हारे पास, इसको प्रोडक्ट लिख लेते हैं यार, इसको प्रोडक्ट लिख दो, ठीक है, बराबर, और इसको रिएक्टेंट लिख दो। रिएक्टेंट के कितने मोल्स हैं तुम्हारे पास, तो तुमने मुझको जवाब दिया मैडम ए मोल्स हैं, ए का मतलब इनिशियल मोल्स, और उस वक्त प्रोडक्ट के कितने मोल्स होंगे, ऑब्वियसली जीरो है ना, रिएक्शन क्योंकि जस्ट शुरू हुई है। जब हम टी इक्वल टू टी पे पहुँच गए, मतलब किसी दूसरे टाइम इंटरवल पर, तो उस दूसरे टाइम इंटरवल पे बोलो क्या होगा, रिएक्टेंट कम हो जाएगा बराबर, और प्रोडक्ट बढ़ जाएगा। केमिकल इक्विलिब्रियम में सिखाया है, तो ये हो जाएगा आपका ए माइनस एक्स और ये हो जाएगा एन टाइम्स ऑफ एक्स। अब जिस इंसान को केमिकल इक्विलिब्रियम और आयोनिक इक्विलिब्रियम नहीं आती भाई, उसके लिए कुछ नहीं कर सकते। और सब लोग ये जानते हैं कि हम लोग एक्स को किससे रिप्लेस कर देते हैं, ए टाइम्स ऑफ अल्फा से, इन टर्म्स ऑफ डीओडी, है ना, और इसको भी लिख देंगे ए टाइम्स ऑफ अल्फा। कुछ नहीं किया है यहाँ पे, बस एक्स की जगह A times of alpha put किया है। तो अगर मैं तुमसे ये पूछूँगी कि now T equal to T पर टोटल मोल्स कितने हैं, मोल्स या पार्टिकल्स जो भी आप बोलो, टोटल मोल्स कितने हैं, तो टोटल के लिए आपको रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों को ऐड करना पड़ेगा ना। तो रिएक्टेंट कितना है, ए माइनस, अ, अल्फा, और प्रोडक्ट कितना है, N times of A alpha, बराबर। अच्छा, थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करते हैं, माइनस ऑफ ए अल्फा को कॉमन निकाल लो। अच्छा, माइनस ऑफ ए अल्फा को अगर आपको, अच्छा ए अल्फा को निकालो सिर्फ, तो ये आ जाएगा माइनस वन प्लस एन। थोड़ा सा और अच्छे से सिंप्लीफाई करो तो ये हो जाएगा A plus A alpha N minus one, बराबर, यही हो जाना है, है ना। ए माइनस आप लोगों का कितना, ए अल्फा, अच्छा ठीक है। आप एक काम करो, ए और कॉमन निकालो, अगर ए को भी कॉमन निकालोगे तो ये हो जाएगा one plus alpha N minus one, बराबर। ये टोटल मोल्स हैं कहाँ पर, टी इक्वल टू टी पर, मतलब टी इक्वल टू टी पर आपको टोटल कितने मोल्स मिले, आपको इतने मोल्स मिले।
लेकिन जब रिएक्शन शुरू हुई थी तब आपने शुरुआत में यानी कि टी इक्वल टू ज़ीरो पे कितने मोल्स लिए थे? क्योंकि रिएक्शन जब शुरू हुई थी तो रिएक्टेंट तो हमारे पास कुछ था ही नहीं, तो रिएक्टेंट के मोल्स हमारे पास कितने थे? ए, और प्रोडक्ट के कितने थे? ज़ीरो। यानी कि टी इक्वल टू ज़ीरो पर जब रिएक्शन शुरू हुई थी तो इनिशियल मोल्स कितने थे? ए। मैंने अभी अभी तुम्हें Vant Hoff Factor का मतलब समझाया था कि ये सिंपली एक रेशो होता है कि इस चीज का कितने पार्टिकल से को, कोई भी चीज कितनी मिली वर्सेस कितने लिए गए थे। तो आपको मिली कितनी? A times of one plus alpha N minus one upon में आपने लिए कितने थे? ए, नीचे का ए ऊपर का ए कैंसिल आउट, और यहाँ से आई का फॉर्मूला आ गया one plus alpha N minus one. ये आ गया आप लोगों के पास फॉर्मूला। बट ये फॉर्मूला तभी वैलिड है जब आप लोगों के केमिकल्स बोलो क्या हो रहे हैं, एसोसिएट हो रहे हैं। जब आपके केमिकल्स क्या हो रहे हैं, सॉरी डिसोशिएट हो रहे हैं। अगर डिसोशिएट नहीं हो रहा है तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। जैसे कि मैं क्वेश्चन तुम्हें देती हूँ, for example we have H three P O four. Three P O four को अगर मैं लिखूँ तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, three times of H positive है ना, और इसको और क्या लिखा जा सकता है, इसको लिखा जा सकता है प्लस आप लोगों का P O four three negative. अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने, नंबर ऑफ पार्टिकल्स एन की वैल्यू कितनी है, तो एन की वैल्यू होगी थ्री और इसके सामने कुछ नहीं है यानी कि वन प्रोडक्ट साइड में, सो it would be four. अब अगर मैंने H three O four P O four का तुमसे आई पूछा होता तो क्या यहाँ पे आपको डीओडी के बारे में कोई इंफॉर्मेशन दी गई है? कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी, यानी कि नो इन्फो अबाउट डीओडी। अगर डीओडी के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, इसका मतलब आपको कंसीडर करके चलना है कि वहाँ पे अल्फा की वैल्यू कितनी रही होगी, वन, यानी कि डीओडी वहाँ पे कितना रहा होगा, हंड्रेड परसेंट। वहाँ पे डीओडी कितना रहा होगा, हंड्रेड परसेंट। और जब डीओडी हंड्रेड परसेंट होता है ना, तो ऐसे केस में आई और एन आपस में इक्वल हो जाते हैं, मतलब जो एन की वैल्यू है बेसिकली उसी को हम Vant Hoff Factor कहते हैं। तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी है, चार, so therefore my Van't Hoff factor would be what, चार। लेकिन अगर मान लेते इसी सेम क्वेश्चन में यहाँ पे ऊपर आपको लिखकर ऐसा दे दिया गया होता कि H three P O four का जो डीओडी है वो एट्टी परसेंट है, मतलब वो डिसोशिएट हो रहा है नो डाउट एच प्लस में, P O four three negative में, बट इस बार उसका डीओडी कितना दे दिया, अस्सी परसेंट। अस्सी परसेंट का मतलब क्या होता है, अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो पॉइंट एट आ जाएगी।
यही होता है। एन की वैल्यू में तो खैर कोई चेंज नहीं आएगा, एन की वैल्यू तो आपकी चार थी, अभी भी चार रहेगी, बट अल्फा चेंज हो गया। अब आप ये मत कहना कि आई बराबर एन, पहले तो डिसाइड करना कि एसोसिएशन हो रहा है कि डिसोसिएशन हो रहा है। साफ साफ दिख रहा है कि डिसोसिएशन हो रहा है। डिसोसिएशन के लिए आई का फॉर्मूला क्या होता है? डिसोसिएशन के लिए आई का फॉर्मूला होता है one plus alpha N minus one, यही होता है, बराबर, बिल्कुल। अब वन वैसे का वैसी, अल्फा की वैल्यू 0.8, एन की वैल्यू चार माइनस एक यानी कि तीन, तीन into point eight that would be two point four, two point four plus one यानी कि थ्री पॉइंट फोर, यानी कि आई की वैल्यू कितनी है थ्री पॉइंट फोर। ऐसे करते हैं। तो पहले तो आपको जो भी केमिकल दिया गया है आप उसको जैसा बचपने से आप जैसा डिसोशिएट करते आ रहे हो आप कर लो। अगर अल्फा के बारे में दिया है तो इस पर्टिकुलर फॉर्मूले को यूज करो, अल्फा और एन की वैल्यू डालो, बात खत्म। लेकिन अगर डीओडी के बारे में कोई हिंट नहीं है तो डीओडी आपका हंड्रेड परसेंट होगा, यानी कि अल्फा की वैल्यू वहां पे क्या लिखी जाएगी, वन। हाँ, बट एक बहुत ही बड़ी मिस्टेक यहाँ पे स्टूडेंट से होती है कि यहाँ पे हम लोग जो ये वर्ड यूज करते हैं ना एन, जहाँ पे सबको पता होता है एन का मतलब होता है कितने पार्टिकल्स टूट कर बने, या फिर एन का मतलब होता है कितने पार्टिकल्स जुड़ कर बने, बट यहाँ पे एन जो होना चाहिए वो एक्वस फेज वाला एन होना चाहिए। मतलब अगर प्रोडक्ट साइड में गैस बन रही है तो गैस की स्टोइकियोमेट्री को नहीं लिया जाएगा। अगर प्रोडक्ट साइड में सॉलिड है, पीपीटी बन रहा है, तो उसकी भी स्टोइकियोमेट्री को नहीं लिया जाएगा। सिर्फ और सिर्फ किसकी स्टोइकियोमेट्री को लिया जाएगा, जो एक्वस फेज में है। ठीक है, जैसे कि मान के चलिए कि मेरे पास टू टाइम्स ऑफ रिएक्टेंट है। अच्छा, टू टाइम्स वाला केस बाद में देते हैं, पहले सिंगल स्टोइकियोमेट्री के साथ करवाते हैं। रिएक्टेंट कन्वर्ट हो रहा है फोर टाइम्स ऑफ क्यू में, जो कि एक्वस है, plus five times of R में, जो कि सॉलिड है। अब ऐसे में तुमसे अगर कोई एन पूछेगा तो यहाँ एन सिर्फ और सिर्फ इसका फोर होगा। ठीक है, यहाँ पे इसका एन कितना होगा, फोर, not nine, क्योंकि इसको कंसिडर नहीं करना, not considered, इसको नहीं लेना, सॉलिड या गैस को आपको एन की वैल्यू लिखते वक्त नहीं लेना है। दूसरी गलती एक स्टूडेंट से एन की वैल्यू निकालते वक्त ये होती है, स्पेशली डिसोसिएशन के केस में, कि एन की वैल्यू कैलकुलेट करते वक्त जो रिएक्टेंट है, है ना, उस रिएक्टेंट की जो स्टोइकियोमेट्री है वो रिएक्टेंट की स्टोइकियोमेट्री कितनी होनी चाहिए, वन। अगर रिएक्टेंट की स्टोइकियोमेट्री वन नहीं है तो पूरी रिएक्शन को उस नंबर से डिवाइड करो और उसकी पहले स्टोइकियोमेट्री वन लेकर आओ और फिर एन कैलकुलेट करो। क्यों ऐसा कह रही हूँ, क्योंकि देखो ऊपर हमने जो फॉर्मूला डिराइव किया है उसमें मैंने रिएक्टेंट को एक ही तो लिया इसकी स्टोइकियोमेट्री, तब मैंने वो फॉर्मूला डिराइव किया है, है ना। तो ये फॉर्मूला तभी वैलिड है जब रिएक्टेंट की स्टोइकियोमेट्री कितनी होगी, वन होगी, बराबर। अच्छा, तो देयरफॉर ध्यान रखना, जैसे कि मान लेते हैं इसी क्वेश्चन में, ऊपर वाले क्वेश्चन में चीज़ें ऐसी लिख दी जाएँ कि four times of reactant is giving you four times of Q aqueous plus आपको दे दिया जाए five times of R solid. तो ऐसे केस में अब यहाँ पे एन की वैल्यू को चार लिखने का काम मत करना, ये गलत है, क्योंकि यहाँ पे जो रिएक्टेंट है उसकी स्टोइकियोमेट्री वन नहीं है। पहले उसकी स्टोइकियोमेट्री वन बनाओ, ठीक है, उसकी स्टोइकियोमेट्री वन बनाओ। तो उसकी वन कैसे बनाओगे? पूरी रिएक्शन को डिवाइड बाय फोर करके। जब डिवाइड बाय फोर करोगे तो वहाँ पे सिर्फ रिएक्टेंट बचेगा, जब क्यू को भी डिवाइड बाय फोर करोगे तो वहाँ पे सिर्फ वन बचेगा किस्मत से, और प्लस वहाँ पे five by four R solid बचेगा। ऐसे केस में अब अगर कोई तुमसे एन पूछता है तो एन की वैल्यू कितनी होगी? एन की वैल्यू वहाँ पर वन होगी, ठीक है। यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी होगी? यहाँ पे वन। सॉलिड को मत लेना। तो दो रूल्स हैं एन की वैल्यू निकालने के। पहला, स्टोइकियोमेट्री शुड बी वन। दूसरा, सॉलिड या गैस को नहीं लेना है, सिर्फ एक्वस फेज को लेना है। इवन जो प्योर लिक्विड होंगे, जी कुछ प्योर लिक्विड वगैरह अगर बन रहा है तो उसको भी नहीं लेना, सिर्फ एक्वस फेज को लेना है। खैर, सॉल्वेटेड फेज को लेना है, या फिर मैं ये बोलूँ। दूसरी चीज, किसी के दिमाग में अगर ये बात आ रही है कि मैडम अगर रिएक्टेंट दो दो रहे तो, तो देखो दो दो रिएक्टेंट के लिए पर्टिकुलर फॉर्मूला नहीं है, ये एक रिएक्टेंट के लिए, यानी कि कोई एक पार्टिकल, कोई एक मॉलिक्यूल जो आगे जाके टूट रहा है, दो दो मिलके टूट रहे हैं, ऐसा वाला कंसेप्ट नहीं है। दूसरी चीज, क्वेश्चन में आपको दिया रहता है कि चीजें एसोसिएट हो रही हैं कि डिसोशिएट हो रही हैं। डिसोशिएट के साथ काम करना बहुत ही आसान होता है क्योंकि बचपन से आप ऑलमोस्ट इस चीज के साथ फैमिलियर होते हो। जैसे अगर आपको कोई कहेगा H two S O four को ब्रेक करो, तो तुम आसानी से ब्रेक कर दोगे, two times of H positive plus S O four two negative, है ना। मतलब ब्रेकिंग करना हमारी हैबिट में होता है, बराबर, ब्रेकिंग करना हमारी हैबिट में होता है। लेकिन जो ये काम होता है एसोसिएट करना, जैसा कि मैंने ऊपर बताया कि एसिटिक एसिड के दो मॉलिक्यूल्स जुड़ जाएँगे बिकॉज ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, हो सकता है किसी में तीन जुड़ रहे हो, हो सकता है किसी में चार जुड़ रहे हो, तो भाई मुझको कैसे पता कि कभी दो जुड़ेगा कि तीन जुड़ेगा कि चार जुड़ेगा। इसकी इंफॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में दी होगी कि वो डाइमराइज हो रहा है कि वो ट्राइमराइज हो रहा है कि वो पॉलीमराइज हो रहा है, वो क्वेश्चन में दी होगी, है ना। क्वेश्चन में जो इंफॉर्मेशन दी होगी उसके अकॉर्डिंग काम करना है। ये क्योंकि डाइमराइज या ट्राइमराइज वाली चीज एक पर्सन को याद नहीं रह सकती। हाँ, कुछ कुछ चीजें हैं जो याद रखी जा सकती हैं, जैसे एसिटिक एसिड डाइमराइज होता है, N two O four dimerize होता है, एन ओ टू को दो एन ओ टू को ऐड कर दो एन टू ओ फोर बन जाएगा। तो ऐसी कुछ चीजें याद रखी जा सकती हैं जिनको हम डे टू डे पढ़ते हैं। बट अगर तुम बोलोगे कि दुनिया के हर मॉलिक्यूल का मेरे को डाइमराइजेशन कैसे पता होगा, ट्राइमराइजेशन कैसे पता होगा, तो सही में नहीं पता हो सकता। उसके लिए आपको क्वेश्चन में गिवन इन्फॉर्मेशन होगी।
ठीक है, ऊपर का जो फॉर्मूला है I equals to one plus bracket N minus one bracket close alpha, ये तभी वैलिड है जब आपकी चीजें क्या हो रही हो, डिसोशिएट। लेकिन अगर मान लेते हैं आपने जो भी मॉलिक्यूल लिया हुआ है, अगर वो पर्टिकुलर मॉलिक्यूल आपका एसोसिएशन कर रहा है तो एसोसिएशन के लिए फिर हम क्या करेंगे, उस वक्त हम लोगों का क्या स्टेटस रहेगा, तो चलो देखते हैं। एसोसिएशन का मतलब होता है चीज़ों का जुड़ना, राइट, यही होता है एसोसिएशन का मतलब, चीज़ों का जुड़ना। मतलब रिएक्टेंट साइड में ज़्यादा पार्टिकल्स थे और प्रोडक्ट साइड में कम पार्टिकल्स थे, यानी कि मैं ऐसा लिख सकती हूँ कि एन टाइम्स किस चीज़ के रिएक्टेंट, ये कन्वर्ट हो रहा है किसके, आपके वन टाइम्स ऑफ प्रोडक्ट में। ठीक है, बस मैंने इतना लिख दिया, ऐसा मैंने लिख दिया। अब बताओ जरा, टी इक्वल टू ज़ीरो पर अगर मैं तुमसे पूछूँगी कि इसके मोल्स कितने हैं, तो पहले तो तुम रुकना और रुक कर बोलना कि मैडम पहले अपन एक काम करते हैं, केमिकल इक्विलिब्रियम के कंसेप्ट लगाने से पहले रूल के अकॉर्डिंग आप रिएक्शन को लिख लो। केमिकल इक्विलिब्रियम में सिखाया है कि हमेशा रिएक्टेंट की स्टोइकियोमेट्री वन लेकर काम करना, अदरवाइज तुमको ही कंफ्यूजन होगी बाद में जाकर। यानी कि इसको प्रोडक्ट बाय एन लिख सकते हैं। अरे दरवाजा तोड़ देगा क्या भाई, बैठ जा। ठीक है, उसको हम प्रोडक्ट बाय एन लिख सकते हैं। अब मुझे बताओ टी इक्वल टू ज़ीरो पे रिएक्टेंट कितना होगा, ए, प्रोडक्ट कितना होगा, ज़ीरो, बराबर। जब मैं टी इक्वल टू टी पे जाऊँगी तो ये होगा ए माइनस एक्स, ये होगा x upon N. Chemical equilibrium याद करो। फिर हम लोग एक्स को किससे रिप्लेस कर देंगे, ए टाइम्स ऑफ अल्फा से। एक्स को किससे रिप्लेस कर देंगे, ए टाइम्स ऑफ अल्फा से। अब अगर कोई तुमसे ये पूछेगा आपने कितने मोल्स लिए थे, तो आप क्या जवाब दोगे, ए लिए थे। कोई तुमसे ये पूछेगा आपको कितने मोल्स मिले, तब आप क्या जवाब दोगे, A minus A alpha plus आप लोगों का ए अल्फा अपॉन में एन, यही जवाब दोगे। थोड़ा सा चीजों को सिंप्लीफाई कर लेते हैं। क्या सिंप्लीफिकेशन किया जा सकता है, ए को कॉमन निकाल लीजिए तो क्या आएगा, one minus alpha plus alpha upon N, यही आएगा। ये जो पीछे के दो टर्म्स हैं इनमें से क्या कर लो आप, अल्फा को कॉमन निकाल लो, है ना, अल्फा को कॉमन निकाल लो प्लस अल्फा को, ये निकाल लिया तो क्या बचेगा, minus one plus one upon N, ये बचेगा। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लो तो क्या आएगा, A one plus alpha one minus N upon में एन, यही आएगा। मैथ्स की है मैंने, कोई केमिस्ट्री नहीं की, ठीक है। क्या किया जा रहा है यहाँ पे, मैथमेटिक्स की जा रही है। तो इतने हमको मिले, इतने हमको मिले। बट अगर मैं पूछूँगी कि आई क्या है तो तुम क्या बोलोगे, आई का मतलब होता है कितने मिले इसका रेशो किसके साथ बताइए, इसका रेशो कितने लिए थे, तो लिए तो ए थे, ये ए और ए कट गया, तो यहाँ से आई की वैल्यू एसोसिएशन के केस में कितनी आती है, वन प्लस अल्फा। डिसोसिएशन में भी वन था, यहाँ पे भी वन है, डिसोसिएशन में भी प्लस था, यहाँ पे भी प्लस है, वहाँ पे भी अल्फा था, यहाँ पे भी अल्फा है, बट ब्रैकेट में सारा गेम बदल दिया। वहाँ पे सिर्फ अल्फा के बाद क्या था, एन माइनस वन है ना, और यहाँ पे कितना है, one minus N upon N. Bracket यहाँ थोड़ा सा क्या हो गया, चेंज हो चुका है। तो ये फॉर्मूला कब वैलिड होगा, जब आपके पार्टिकल्स क्या हो रहे होंगे, आप लोगों के एसोसिएट हो रहे होंगे। अगर कभी क्वेश्चन में ये लिखकर आ जाए कि पार्टिकल डाइमराइज हो रहे हैं, डाइमराइज का मतलब दो दो के पेयर में है, तो वहाँ पे एन की वैल्यू होगी टू। कोई बोलेगा कि पार्टिकल ट्राइमराइज हो रहे हैं, इसका मतलब है वहाँ पे एन की पार्टिकल की वैल्यू कितनी होगी, तीन, एंड सो ऑन। ये चीज चलती जाएगी। हो सकता है क्वेश्चन में अल्फा दे दिया है तो अच्छी बात है ना, अल्फा की वैल्यू को आप वन ले लीजिएगा, बट अगर आपको अल्फा नहीं दिया है तो वहाँ पे उसकी वैल्यू को कितना ले लीजिएगा, सेवेंटी परसेंट या एट्टी परसेंट जो भी क्वेश्चन में डेटा होगा। खैर यहाँ पे हम लोगों का डीओडी वाला पार्ट खत्म होता है। इसके बाद ये पूरे के पूरे Vant Hoff Factor को हमें एक छोटा सा डेरिवेशन करना है, जिसे मॉलिक्यूलर मास और वेपर डेंसिटी के टर्म्स में लिखना है, जो कि कोई काम का नहीं है, जिसको ये सब आता है वो डेफिनेटली वो कर सकता है, बट समटाइम्स बोर्ड्स में पूछ लिया जाता है, तो उसके लिए।